पूरी तरीके से बुक्ति दिला पाएंगे अच्छी चीज है पानी खूब पानी पीए पानी पीने के पहले पानी को थोड़ा सा गर्म करके पीए और गर्म कर लें लेकिन उसको थंड़ा होने के बाद उसको गर्म करने के बाद थोड़ा थंड़ा होने के लिए रग दे उसके बाद उसको पीए ऐसा करने से सरीर का जहर पेसाब और पसीने के रास्ते से बाहर निकल जाता है ये बहुत जरूरी है टाइफाइट के लिए कि आप अधिक्तम पारी पीए इसके अलाबा लहसुन लहसुन बहुत फाइदे मन्द चीज़े है टाइफाइट के लिए या अन्द किसी भी पिरकार का बुखार यदि आपको आता है तो लहसुन उसमें बहुत जादा फाइदे मन्द होता है लहसुन की चार पांच कली ले ले या पांच से दस ग्राम तक काट कर उसको तिल के पांच कली ले कर सकते लेकर उनको खाले दिन में दो तीन बाद तो ऐसा करने से किसी भी पिरकार का बुखार हो वो ठीक हो जाता है यह बहुत पक्का घरिलू उपाय है बुखार में जरूर इसका एक बार उप्यो करकर देखे पहले ही दिन आपको बुखार से पूरी तरीके से आराम मिल जाएगा इसके अलावा माथे पर ठंडे पानी की पट्टी ये सबी जानते ये तो रखने ही चाहिए इससे बुखार उतर जाता है और बुखार की गर्मी भी सरपन नहीं चड़ती एक चीज और प्याज फिलू में प्याज का रस यदि आप दो तीन बार पीते रहते हैं तो इससे बुखार उतर उतर जाता है साथी ये कब्ज में भी बहुत आपको फाइदा देती है पुदीना और अद्रक का काड़ा यदि आप दोनों को समान मात्रा में मिला करके इसका काड़ा बना करके पीते हैं तो भी बुखार उतर जाता है काड़ा पीने के बाद में एक चीज का आपको ध्यान रखना है सिर्फ लेटे रहें आराम करें बाहर हवा में आपको नहीं जाना है इसके अलाबा पान का रस अद्रक का रस और सहब इन सभी को बरावर मात्रा में मिला करके सुबेस आप यदि आप पीते हैं तो भी ये बहुत जादा बुखार के लिए फाइदे बंद होता है तुलसी और सूरज मुखी के पत्तों का रस इसको भी सभान मात्रा में यदि मिला कर पीते हैं तो भी तुरंट बुखार उतर जाता है कच्चे आम को आग या पानी में पका कर इसका रस पानी के साथ मिला कर पीए आम पना जिसको बोला जाता है आम पने को यदि आप पानी में आदा पानी ले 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 आदा आम पना ले ले और इन दोनों को मिला करके यदि आप पीते हैं तो ये भी मुखार के लिए बेहत फाइदेबन है मुखार उने पर इन सारे प्रियोग को यदि आप करते हैं या इन में से कोई भी एक प्रियोग आप करते हैं तो निश्चित तोर पर आपको टाइफाइड मुखार में तुरंत आराम मिलेगा तो दोस्तों ये था आज का मुणा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें अच्छा नहीं लगाओ तो डिसलाइक करना बिलकुल भी ना भूलें वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद